में सजा Dhirendra Shastri का दरबार, उमड़ी भीड़, सी एम धामी भी पहुंचे। वहीं पर्ची दरबार में बाबा का चमत्कार, Dhirendra Shastri ने अचानक भीड़ में खड़े व्यक्ति को बुलाया, राज खोल सबको चौंकाया। नमस्कार, आप देख रहे हैं U K twenty four into seven news. आपको बता दें कि पीठाधीश्वर बागेश्वर धाम बाबा Dhirendra Krishna Shastri का पहली बार Divya Darbar देहरादून में लगाया गया। वहीं विभिन्न जिलों व राज्यों से भारी संख्या में भक्त उन्हें सुनने पहुंचे। राजधानी दून में श्री पशुपति मंदिर भारत चैरिटेबल ट्रस्ट की ओर से बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर Dhirendra Krishna Shastri का Divya Darbar लगाया गया। राजधानी देहरादून के परेड ग्राउंड में आयोजित दरबार में पीठाधीश्वर Dhirendra Shastri ने लोगों के पर्चे खोले। सबसे पहले देहरादून के एक व्यक्ति का पर्चा खुला, उसमें पारिवारिक समस्या बताई गई। इसके बाद एक महिला की अर्जी लगी, महिला ने कारोबार को लेकर समस्या थी। वहीं Dhirendra Shastri ने खुद महिला की समस्या बताई और फिर उसका समाधान भी बताया। इसके बाद देहरादून के बंजारावाला की एक महिला की अर्जी स्वीकार हुई। वहीं इस बीच Dhirendra Shastri ने दरबार में सबसे पीछे खड़े एक व्यक्ति को बुलाया। उन्होंने कहा कि सबसे आखिर में पेड़ के पास विजय नाम के व्यक्ति खड़े हैं, उनकी अर्जी स्वीकार हुई है, वो आ जाए। यह सुनते ही पूरा दरबार तालियों से गूंज गया। इसके बाद उन्होंने हेलमेट पहने खड़े एक व्यक्ति को बुलाया। उन्होंने कहा, जो तुम अपने दोस्त से हमारे बारे में बात कर रहे थे वो हमारी वाईफाई से सुनाई दे गई। इसके बाद उन्होंने मंत्रों के साथ सामूहिक अर्जी लगवाई। इस दौरान करीबन पंद्रह लोगों की अर्जी स्वीकार की गई।
चलो बाबा बागेश्वर धाम के Divya Darbar जो देहरादून में आज लगने जा रहा है, भक्त लगातार यहाँ पे बने हुए हैं। आप देख सकते हैं कि भक्तों की तादाद बड़ी संख्या में यहाँ पहुंची है। वही कुछ भक्त यहाँ पे हैं हमारे साथ। बात करिए, आपका नाम क्या है?
आ, नवीन भट्ट।
कहाँ से आए भट्ट जी?
देहरादून से ही, लोकल से ही है, लेकिन काफी टाइम हो गया यार बैठे बैठे, कम से कम तीन बजे से बैठे हुए हैं।
तो तो बाबा जी का इंतजार काफी लंबे समय से कर रहे हैं।
बिल्कुल, बहुत लंबे समय से कर रहे हैं। बाबा जी अगर लेट भी आते हैं तो हम दस बजे तक भी इंतजार कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब देखो, कोशिश तो बाबा जी पता नहीं कहाँ रह गए।
तो बाबा जी के इंतजार में उनके भक्त यहाँ पे बैठे हुए हैं। उत्साह है यहाँ बाबा बागेश्वर धाम के प्रति, उनकी आस्था है, उनकी श्रद्धा है और अभी भी भक्त यहाँ पे जुटे हुए हैं सिर्फ दर्शन पाने के लिए आचार्य Dhirendra Shastri जी का, Bageshwar Dham Sarkar का।